जय श्री राम। कैसे हैं आप सब लोग? सो, आज हम लोग रेमेडीज़ सीखने जा रहे हैं और रेमेडीज़ किस चीज़ की सीखने जा रहे हैं? जो नंबर आपकी डेट ऑफ बर्थ में मिसिंग है। बेसिकली आपने न्यूमरोस्कोप बनाना सीखा, तो न्यूमरोस्कोप में जो नंबर मिसिंग है, अब अगर कोई नंबर जैसे मान लीजिए एक नहीं आता, दो नहीं आता, तीन, चार, पाँच, कोई भी नंबर अगर आपके न्यूमरोस्कोप का पार्ट नहीं है, तो आपने देखा कि अगर कोई मिसिंग नंबर है तो उसका क्या इल इफेक्ट्स होते हैं। तो अब इन इल इफेक्ट्स को ख़त्म करने के, अभी अगर रोग बताया तो दवा बताना भी मेरी जिम्मेदारी है, तो मैं आपको ये बताने जा रही हूँ कि एग्जैक्टली आपको ये जो नंबर्स मिसिंग है इनको कंप्लीट करने के लिए या इन नंबर्स को मिस होने की वजह से जो लाइफ में इनकम्प्लीटनेस है उसको रिकवर करने के लिए क्या करना होगा। एक नंबर एक नंबर अगर किसी के भी चार्ट में मिसिंग है, जो 1999 तक पैदा हुए उनकी बात नहीं कर रही हूँ क्योंकि उनके चार्ट में डिफ़ॉल्ट वन नंबर था, लेकिन आज की डेट में जो बच्चे पैदा हो रहे हैं, और आज की डेट बोलूँ कि अब तो 24 साल हो गए, अब तो जो बच्चा 2000 में पैदा हुआ होगा वो 24 साल का हो गया होगा। तो यहाँ पर हम बात करें जो बच्चे 2000 में या 2000 के बाद पैदा हुए, वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि न्यूमरोस्कोप में वन मिसिंग है। अब वन मिसिंग होता है तो क्या होता है कि कई बार हमारे हमें बोलने में झिझक आती है, हमें सब लोगों के सामने बात करने में झिझक आती है, हमारा सेल्फ कॉन्फिडेंस वीक होता है। ये सारी चीज़ें आपको देखने में मिलेंगी। अगर आपको नहीं पता तो आप क्या कर सकते हो, आप मेरी वीडियोस देख सकते हो, मैंने पूरा numerology के ऊपर पूरी सीरीज़ डाली हुई है। तो आज तो ये उस सीरीज़ का लास्ट you know part है कि किस तरह से आप अपने जो मिसिंग नंबर्स हैं उनके लिए, उनकी पूर्ति के लिए आप क्या काम कर सकते हो। ठीक है, तो अगर एक नंबर मिसिंग है, ध्यान देना मेरी इस बात को अंडरलाइन करके मार्क कर लो, अगर एक नंबर मिसिंग है और आपको ये जो चीज़ें मैंने बताई, एक नंबर मिसिंग होने वाली चीज़ें, अगर इनका एहसास हो रहा है ज़िंदगी में कि यार बोल नहीं पाता हूँ, मेरे अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी है, मैं चार लोगों के सामने अपनी बातों को सही तरीके से नहीं रख पाती हूँ पाता हूँ, जो मैं कहना चाह रहा होता हूँ वो नहीं कह पाता हूँ, या फिर मुझे मेरे किए गए काम का रिकग्निशन नहीं मिलता है। सूर्य रिकग्निशन का कारक है ना, तो मेरे किए गए काम का मतलब मैं मेहनत तो बहुत कर रहा हूँ, लेकिन मेहनत कर रहा हूँ पैसा भी मिल जाता है, लेकिन कई कई बार ऐसा होता है आप देखोगे अगर एक नंबर मिसिंग है तो किए गए काम का उतना रिकग्निशन नहीं मिल पाता है। तो अगर ऐसा है तब आप ये रेमेडीज़ कर सकते हो जो मैं बताने जा रही हूँ। अब क्या क्या रेमेडीज़ हो सकती हैं। न्यूमरोस्कोप में एक नंबर आपको पता है कहाँ आता है, देखिए एक बार स्क्रीन पर देखिए। तो अगर यहाँ पर जो एक नंबर आना चाहिए आपका, ये एक नंबर आपकी डेट ऑफ बर्थ में एक नंबर मिसिंग है, तो आप क्या क्या काम कर सकते हैं। पहला देखिए, सबसे पहले एक नंबर किसका प्रतीक है? सूर्य का, जो एक ब्राइटनेस का कारक है, आपकी सेल्फ कॉन्फिडेंस का, आपकी सेल्फ इमेज का, सेल्फ रिस्पेक्ट का, सेल्फ एस्टीम का कारक है। अगर इस एक नंबर का ना पाया जाना ये दिखाता है कि हाँ कहीं ना कहीं ये जो सूर्य के कारक तत्व होंगे वो इंसान की पर्सनालिटी में कम दिखाई देंगे, जिसकी वजह से प्रॉब्लम आएगी। ध्यान देना, अगर आप कोई ऐसा काम करें जहां पर इन सब चीज़ों का मतलब आपको ज़्यादा किसी से बात नहीं करनी पड़ती, ज़्यादा किसी से बोलना नहीं पड़ता, बैक ऑफिस की जॉब कर रहे हैं जहां पर कोई मतलब नहीं है आपको ज़्यादा सोशल होने का, और आपको अगर एक नंबर के ना होने से अगर कोई ऐसे जैसी कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही तो रेमेडीज़ कराने की कोई ज़रूरत नहीं है। ज़रूरी नहीं है कि हम अपनी कुंडली में सारे के सारे नंबर जो कि मिसिंग है सबकी रेमेडीज़ करें और ये ज़रूरी है, ऐसा नहीं है। हमको हर नंबर नहीं चाहिए। मेरे नाना जी हमेशा कहा करते थे कि रेमेडी उसी चीज़ की करो जिसकी प्रॉब्लम हो, मतलब दवाई उसी चीज़ की खाओ जिसका मर्ज़ हो, बिना मर्ज़ के दवाई खाना अच्छा नहीं है। तो अगर आपको मर्ज़ है, आपको प्रॉब्लम है इस चीज़ से, आप चाहते हो कि वो चीज़ इम्प्रूव हो जाए, वो चीज़ आपके अंदर आए कि आप सब लोगों के साथ आराम से कॉन्फिडेंटली बात कर पाओ एंड ऑल सब, तो आप ये रेमेडीज़ कर सकते हो। तो इस बात को ध्यान से देना, देखना। और अगर आप किसी के लिए किसी को रेमेडी प्रोवाइड कर रहे हो तो आप सामने वाले बंदे से पूछोगे कि एग्जैक्टली आप चाहते क्या हो लाइफ से। अगर वो चाहता ही नहीं तो ज़बरदस्ती ये नहीं कि देखा अरे एक नंबर नहीं है इसकी उसमें चार्ट में, फटाफट इसको रेमेडी दे दो। सामने वाले से पूछो कि एग्जैक्टली उसकी प्रॉब्लम क्या है, उसकी प्रॉब्लम को सुन के जब रेमेडी आप देते हो तो आप एक बेहतर रेमेडी प्लान कर सकते हो सामने वाले के लिए। ठीक है, तो चलिए देखिए, तो आप क्या कर सकते हो, अगर आपका सूर्य यहाँ पर एक नंबर मिसिंग है तो आप क्या कर सकते हो, आप बता सकते हो कि आप मंदिर जाओ। अभी आप बोलोगे यार ये मंदिर जाने का क्या लॉजिक है। जब हम एक घर के मंदिर के बारे में बात करते हैं वो एक अलग है, और मैंने यहाँ पर क्या लिखा है, टेम्पल। तो टेम्पल जाओ, टेम्पल जाओ का मतलब है जब हम एक ऐसे मंदिर के बारे में बात करते हैं जहां पर समाज के बहुत सारे व्यक्ति आते हैं और व्यक्ति आके वहां पर कलेक्टिवली पूजा करते हैं, तो वो एक सूर्य का प्रतीक है। ध्यान देना, जुपिटर का प्रतीक आपके घर में रखे हुए, आपके घर में रखे हुए मंदिर में जुपिटर का प्रतीक हो सकता है, लेकिन जहां कलेक्टिवली लोग, सारे लोग कलेक्टिवली आ रहे हैं और कोई भी कलेक्टिवली कोई पूजा या समारोह, आयोजन या कुछ भी हो रहा है तो वो सूर्य का प्रतीक होता है। जहां पर लोग इकट्ठा हों वो सूर्य का प्रतीक है। तो यहां पर अगर आपका वन नंबर मिसिंग है तो आप सामने वाले को क्या बोलोगे कि आप मंदिर जाओ, ऐसे मंदिर जो आपका घर में नहीं, वो वाला नहीं, जो बाहर है मंदिर, वहां जाओ और वहां पर चाहे एक बार मत्था टेक कर आ जाओ, मत्था टेक कर भी ना आओ, बस मंदिर परिसर के अंदर जाकर और बाहर निकल आओ, वो भी चलेगा, वो उसमें भी कोई टेंशन वाली बात नहीं है, लेकिन मंदिर जाना जरूर है अगर एक नंबर मिसिंग है तो। तो ये जो टेम्पल जाने वाला एक रेमेडी है ना, वो ये इतनी इतनी बेहतरीन काम करती है जिसका कोई हद हिसाब नहीं।
हाँ, दूसरा आप क्या कर सकते हो, सूर्य को जल चढ़ा सकते हो। अब क्या होता है कि जब हम सूर्य को जल चढ़ाने के बारे में बात करते हैं तो आप अगर आप किसी हिंदू को आप ये रेमेडी दे रहे हो तो वो बड़े इजीली कर लेगा कि भाई सूर्य पर जल चढ़ाना है, हम चढ़ा देंगे, क्या टेंशन है, सुबह सुबह उठ जाएंगे और सूर्य को जल चढ़ा देंगे। लेकिन टेम्पल हो या फिर कोई भी रिलीजियस प्लेस हो जहाँ पर काफ़ी लोग आकर पूजा कर रहे हैं, अर्चना कर रहे हैं, तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, जैसे अभी आप कोई मुस्लिम्स हैं जो आपसे कंसल्टेशन लेते हैं, तो वहाँ पर आप क्या बोल सकते हो कि आप अपना जहाँ पर आपकी नमाज होती है, जहाँ कलेक्टिवली लोग नमाज पढ़ते हैं, आप वहाँ जा सकते हैं, ठीक है। आ, कोई क्रिश्चियन है तो आप उनको क्या बोल सकते हैं, भाई आप चर्च जा सकते हैं, ठीक है। कोई सिख हैं तो आप उनको बोल सकते हैं कि आप गुरुद्वारे जा सकते हैं, ठीक। समझ में आ रहा है आपको ये बात? तो हम यहाँ पर आपको ये बताने की कोशिश कर रही हूँ मैं कि सूर्य को जल चढ़ाना is a very good remedy, लेकिन ये आप सब धर्म के लोगों को नहीं बता सकते क्योंकि सूर्य को जल चढ़ाना is a kind of Hindu thing. मुझे नहीं समझ में आया कि काइंड ऑफ हिंदू थिंग क्यों है, क्योंकि सूर्य तो चाहे कोई भी हो, हम हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, क्रिश्चियन हैं, सिख हैं, कोई कोई भी धर्म के हैं, सूर्य तो सबके ऊपर सेम है। तो बट क्योंकि ये कल्चर माना गया कि हिंदुओं का कल्चर है कि भाई सूर्य को जल चढ़ाओ, जो कि एक बहुत साइंटिफिक कल्चर है। बेसिकली क्या था, सूर्य को जल चढ़ाने का मतलब क्या था कि जब आप सूर्य को ऐसे जल चढ़ाएंगे तो सूर्य से निकलती हुई जो किरणें होंगी, जो पानी से होती हुई आपकी आंखों तक आएंगी, वो आपकी आंखों की ऊर्जा बढ़ाएंगी और आपके शरीर की ऊर्जा बढ़ाएंगी, ठीक है। और आप वो जो सूर्य जो अमृत के समान है, सुबह का सूर्य, उसके आप दर्शन कर पाएंगे, ठीक है। तो आप अगर आपको कोई भी ऐसा पर्सन मिले जो एक नंबर जिसके चार्ट में नहीं है, तो आप उसको ये रेमेडी बता सकते हो, किसी भी रिलीजन का हो वो ये रेमेडी कर सकता है बिना रिलीजन को माइंड में लेकर आए, ठीक है। चलिए उसके बाद हम क्या कर सकते हैं, अगर एक नंबर कम है तो हमारे घर में सूर्य का प्रतीक कौन है? फादर। अब अगर उनके फादर जीवित हैं तो उनको बोल सकते हैं कि भाई पहले ही एक नंबर नहीं दिया ईश्वर ने तुमको, अभी इनसे बना, अभी जो घर में साक्षात सूर्य है उनसे बनाकर रख लो। कई बार जब एक नंबर नहीं होता ना तो ऐसे लोगों में आप पाएंगे कि पिता से भी नहीं बन पा रही है, क्योंकि एक नंबर की कमी है। जिस चीज़ की कमी है उस चीज़ की कमी वो हर जगह दिखाई देगी ना। तो अभी आप क्या रेमेडी के तौर पर सामने वाले को ये सजेस्ट कर सकते हो कि एटलीस्ट यार सूर्य से, जो घर में साक्षात सूर्य सूर्य बैठे हैं आपके लिए, उनसे बनाकर रख लो। कई बार हो सकता है डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो, बट रेमेडी वैसे भी तो करते हो ना कितनी सारी, ये कर लो, ठीक है। आ, अगर पिता जीवित हैं तो आप ये कर सकते हो, पिता जीवित नहीं हैं तो रोज़ाना सुबह जब आप अपने घर से निकलते हैं बाहर अपने काम के लिए, आप नहीं भी निकलते, घर में भी हैं तो भी सुबह नहा धोकर एक बार भगवान को हाथ जोड़ते हैं, उसी तरीके से अपने पिता की पिता को याद कर लें, पिता के सामने हाथ जोड़ लें, ठीक है, अगर वो मतलब अपने शरीर में नहीं है तो। उसके बाद और क्या कर सकते हैं, अपने घर के ईस्ट में अपने घर के ईस्ट में एक सूर्य का सन फेस कहते हैं हम उसको, ध्यान रखें ये सन फेस सौम्य होना चाहिए, क्रूर नहीं होना चाहिए। ये सन फेस सौम्य होना चाहिए और ब्रास का होना चाहिए, और कोई आई और कोई भी आ, इसको मटेरियल का मत लगा दीजिएगा, क्योंकि ब्रास इज अ ब्रास में अर्थ एलिमेंट है और वो हर जगह कंपैटिबल हो जाता है। लेकिन अगर आप किसी और चीज़ का लगा देंगे तो कई बार कुछ नकारात्मक साइन देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। तो ईस्ट में सूर्य लगा सकते हैं अगर आपका एक नंबर यहाँ नहीं है तो। उसके बाद और क्या कर सकते हैं, ईस्ट में Dhaaridaar Carnelian स्टोन रख सकते हैं। ध्यान देना मैं क्या बोल रही हूं, Dhaaridaar, Dhaaridaar Carnelian स्टोन्स, स्टोन्स कह लो, टम्बल्स कह लो, कुछ भी कह लो, कि धारीदार, जिनके अंदर धारी होती है, इस तरह के, जैसे आपको दिखाई भी दे रहे होंगे स्क्रीन पर। तो धारीदार पांच, कितने नंबर, पांच नंबर, पांच एक बाउल में डालकर धारीदार कार्नेलियन टम्बल्स रख लो। वहां पर भी आपका क्या होता है, आपका ये जो एक नंबर है जो नहीं है वो बैलेंस होता है। अपने शरीर पर क्या रेमेडी धारण कर सकते हो, Jasper Rudraksh Bracelet, ये आप अपने शरीर पर धारण कर सकते हो अगर एक नंबर मिसिंग है तो। Jasper Rudraksh Bracelet बेसिकली क्या करता है, वो जो पावर है ना सूर्य की, वो इकट्ठी करके आपके शरीर के अंदर पहुंचाता है। आपको ईश्वर ने वो नंबर नहीं दिया जिसकी वजह से प्रॉब्लम्स हो रही हैं, तो ये जब आपके हाथ में रहता है और हमेशा आपके हाथ में रहता है, तो वो चीज़ें जो एक सकारात्मक ऊर्जा है उसको खींच के आपके आपके शरीर में पहुंचाता है। अब ये मत बोलना ये लेफ्ट में पहनना चाहिए, राइट में पहनना चाहिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप इसको लेफ्ट में पहनो, राइट में पहनो, आपके हाथ में होना चाहिए, आपके हाथ से टच होना चाहिए और एनवायरनमेंट में शो होना चाहिए, दैट्स इट. हाँ, ये ज़रूर कर सकते हैं क्योंकि हम इसको सूर्य की एनर्जी के लिए पहन रहे हैं, तो इसको सूर्य वाले दिन पहने। सूर्य का दिन कौन सा होता है, संडे। तो संडे वाले दिन आप पहन सकते हैं इस Jasper रुद्राक्ष को और आपको इसके अमेजिंग बेनिफिट्स देखने को मिलेंगे। विद इन 45 डेज आपको ये जो सारी प्रॉब्लम्स है ना, जो एक नंबर ना होने की वजह से आप फेस कर रहे हो, वो धीरे धीरे ऐसे छू मंतर होती हुई दिखाई देंगी। मैंने अभी बोला धीरे धीरे, तो धीरे धीरे ही होगा, ऐसा नहीं होगा कि आज आपने पहना और कल से आप ओहो मैं एकदम फ्लुएंट स्पीकर बन गया हूँ, अभी सबको एक सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी नहीं बची है। धीरे धीरे चीज़ें होंगी, धीरे धीरे आगे बढ़ेंगी, ठीक है। ये आप करिए और आपको एक नंबर जो मिसिंग है उसका, उसके जो नेगेटिव इम्पैक्ट्स हैं वो कंप्लीटली जड़ से ख़त्म हो जाएंगे। And that is a guarantee, actually that is a guarantee. मैंने बहुत सारे लोगों को करवाया और बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं। लेकिन फिर बोलती हूँ, जो कि जो मेन बात है वो मेन ही रहेगी। अगर आपको इसके नुकसान हो रहे हैं, अगर आपको ये सारी चीज़ें अपने अंदर दिखाई दे रही हैं, तभी ये काम करें। अदरवाइज अगर आपको ज़रूरत नहीं है, आपको लग रहा है कि ठीक है मेरा काम तो चल ही रहा है मुझे, तो बिल्कुल ये काम करने की ज़रूरत नहीं है। चलिए इसी के साथ जय श्री राम, फिर मिलती हूँ नंबर दो की रेमेडीज़ के साथ।